मेस रासी वालों का आजी का रासी फल यणी की 14 नवंबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 14 नवंबर 2020 के पंचां के बारे में आजी तीथी है चतुर दसी नक्छत्र है सुवाती पक्छ है क्रिस्न पक्छ दिन है सनीवार आजी के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजी के 43 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजी के 27 मिनट में रितू है हे मन्त आजी का दिन काल है 10 घंटे 44 मिनट 23 सिकेंड का महिना है कार्तिक आजी के दिन सुभ समय सुरू होता है 11 बजी के 44 मिनट एम से 12 बजी के 26 मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है 6 बजी के 43 मिनट एम से 8 बजी के 9 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है 9 बजी के 24 मिनट एम से 10 बजी के 44 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आजी का पंचांग इस वीडियो के अंत में आजी के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लैक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का पड़ियास करें सबसे पहले मैं आप से बात करने वाला हूँ आपके घर पड़िबार के बारे में दोस्तों घर पड़िबार के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत जयादा नीचे है आने वाले शमय के दोरान आपके घर पड़िबार के लोगों के कारण आपको तनाब का सामना करना पड़ेगा आने वाले शमय के दोरान आपके पड़िबार बालों के कारण आपके जीबन में कुछ पड़ेशानी होगी कुछ समस्या होगा लेकिन उन पड़ेशानीयों को आपको खत्म करना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपके घर पड़िबार का माहौल आपक धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका समय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदार है आने वाले शमय के दौरान धन संपती के मामलों में कहीं कोई पड़िशानी नहीं होगा दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक आज से पहले बीमार थे जिनका स्वास्त साथ नहीं दे रहा था तो आने वाले शमय के दौरान आपके स्वास्त के मामलों में कहीं कोई पड़िशानी नहीं होगा लेकिन आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक छात्र हैं भी द्यार्थी हैं तो आने वाले शमय के दौरान आपके पढ़ाई लिखाई के छित्र में आपको पड़िशानी का सामना करना पड़ेगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान आपके पढ़ाई लिखाई में अगर आप शमय का दुरूप योग करते हैं तो आपका शमय आपका भग्य आपका शाथ नहीं देगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आप अशनान ध्यान करने के बाद भगबान सुर्ज को तामबे के पात्र से अर्ग दें अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदार हो जाएगा दोस्तों आज आपके लिए भग्य साली अंक है नव यनी की नाइन आज आपके लिए भग्य साली रंग है भुरा और सलेटी तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद